तो आइए, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का poshan tracker App की इस महत्वपूर्ण अपडेट में। जैसे कि 18.2 का जो ये अपडेट आया है, जिसमें कि आप लोगों को तीन ऐसे महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में बताया गया है, लेकिन जो तीसरा अपडेट है उसके बारे में आपको किसी ने नहीं बताया है, जैसे कि awc infra update. तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि awc infra update में क्या-क्या फंक्शन को ऐड किया गया है और इसको सभी सेविका बहनों को फिर से अपडेट करने की ज़रूरत है। चलिए मैं आपको बताता हूं कि awc infra में कुछ ऐसे फंक्शन आए हैं जिसको आप सभी सेविका बहनों को फिर से ऐड करना है। तो वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा कि ये जो फंक्शन है वो क्या है और कैसे इसको अपडेट करना है। ठीक है, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके अपने icds के ग्रुप में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं awc infra update करने के लिए। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें मोड़ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मोड़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद awc infra का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना है। जैसे कि आपने पिछला अपडेट यहाँ पे किया होगा तो वो अपडेट आपको यहाँ पे रेड करके, अ, गोल घेरे में, अ, देखने को मिल जाएगा और जो जो नया अपडेट आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा तो समझिए आपका यहाँ पे वो अपडेट आपने पिछले अपडेट में नहीं किया होगा, वो ऑप्शन यहाँ पे खाली दिखाएगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हम मूल और लागत विवरण पे क्लिक करेंगे तो इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपने पिछला रिकॉर्ड कब यहाँ पे अपडेट किया था उसका डेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका awc कोड देखने को मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद देख सकते हैं कि हमने जो पिछला रिकॉर्ड अपडेट किया था वो यहाँ पे हमें रेड घेरे में देखने को मिल जा रहा है और यहाँ पे जो जो खाली दिख रहा है तो इसका मतलब ये आपका नया अपडेट यहाँ पे आया है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको देख लेना है। अब चलिए हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो लिखा गया है बिल्डिंग का स्वामित्व, तो यहाँ पे आपका किराए पे रहे या स्वामित्व है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पे किराए पे सिलेक्ट करते हैं तो नीचे आपको यहाँ पे किराए का डिटेल्स डालना होगा कि कितना किराया आपको आप लोग देते हैं, उसका डिटेल्स यहाँ पे आपको भर के सबमिट करना होता है। अगर स्वामित्व पे क्लिक करते हैं तो आपको किराया वगैरह भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। या फिर आपका यहाँ पे विद्यालय जो है यानी आंगनबाड़ी जो है वो विद्यालय में चलता है, पंचायत भवन पे चलता है या खुली जगह में चलता है या अदर्स में चलता है, उसका डिटेल्स यहाँ पे आपको भरना होता है। ठीक है, तो और यहाँ पे इस प्रकार से ये जो ब्लिंक कर रहा है तो ये, अ, सर्वर के कारण आप लोगों को इस प्रकार से ब्लिंक देखने को मिल रहा है। इसके लिए आपको घबराना नहीं है।
उसके बाद यहाँ पे वर्ग में आपको सेलेक्ट करना है कि आपका जो आंगनबाड़ी है वो ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करता है या शहरी क्षेत्र से है या जनजातीय क्षेत्र से है, वो आपको चयन करना होता है। तो यहाँ पे हम ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो ग्रामीण सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो किराए का ऑप्शन है वो स्वामित्व वाले पे क्लिक किए रहेंगे तो आपका यहाँ पे खुल के नहीं आएगा। नीचे आप लोग जाएंगे तो दो चार ऐसे फंक्शन है जो नया नया ऐड किया गया है, उसको आप लोग ज़रूर अपडेट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है क्या नई बिल्डिंग मंजूर की गई, तो यहाँ पे हमारा पिछला रिकॉर्ड ही दिखा रहा है, हमने नहीं सेलेक्ट किया था। अगर आपका यहाँ पे आ, कोई नया अपडेट है कि आपका जो बिल्डिंग है वो मंजूर की गई है तो आप यहाँ पे हाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आते हैं दूसरे नंबर ऑप्शन में बिल्डिंग का विवरण, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्डिंग का विवरण हमें सेलेक्ट करना है। जैसे कि बिल्डिंग का विवरण क्या है, यानी आपका जो आंगनबाड़ी केंद्र है वो पक्का मकान में चलता है, कच्चा मकान में चलता है या टाइल लगाया हुआ है, उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हम पक्का सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे साइट की उपलब्धता पूछ रहा है तो आपको यहाँ पे हाँ नहीं सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। उसके बाद साइट विभाग को सौंप दी गई है, यहाँ पे आपको हाँ और नहीं में सेलेक्ट करना होता है, फिर यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देना होता है। इसके बाद आते हैं तीसरे नंबर कैटेगरी में बिल्डिंग की सुविधा का विवरण। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक नया चीज़ देखने को मिल सकता है। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि क्या स्टोर रूम है, तो आपका यहाँ पे स्टोर रूम है तो हाँ कीजिएगा, वरना यहाँ पे नहीं सिलेक्ट ही रहने दीजिएगा, ठीक है। स्टोर रूम की जगह तो आपको यहाँ पे हाँ नहीं पूछ रहा है। ये सभी आप लोग अपने हिसाब से देख लेंगे कि हमारे यहाँ पे क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं, ठीक है। रसोई, रसोई है तो हाँ या नहीं सिलेक्ट करना है। उसके बाद पौधे के बारे में पूछ रहा है, पौधा है तो हाँ, नहीं है तो नहीं, पौधे की जगह है तो हाँ। उसके बाद यहाँ पे बाल नहीं पेंटिंग के बारे में पूछ रहा है कि आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे बाल नहीं कराया गया है, तो आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे कराया गया है तो हाँ करेंगे, नहीं कराया गया है तो नहीं पे सिलेक्ट करेंगे। पेंट की आवश्यकता है तो अगर है तो हाँ, अगर नहीं है तो नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे पढ़ते जाएंगे और अपनी जो व्यवस्थाएं हैं वो देखते जाएंगे कि क्या व्यवस्था है नहीं है, ठीक है। पेयजल कनेक्शन, वाटर फिल्टर मौजूद है, हाँ नहीं सेलेक्ट करना है। स्थापित मोटर, सौर सुविधा, जो जो यहाँ पे सुविधाएं नहीं है वो आप वो आपको नहीं पे क्लिक करना है। खेल का मैदान, किचन गार्डन, सौर रोशनी, बिजली की रोशनी, सौर पंखा, बिजली का पंखा, कंपाउंड, बाल वाटिका, प्लेटें, गिलास, बर्तन, चटाई, टीवी, एसी, प्रेशर कुकर। देखिए अगर प्रेशर कुकर आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे है तो यहाँ पे हाँ करेंगे तो ये जो प्रेशर कुकर का प्रकार है वो खुल के आ जाएगा, आपको यहाँ पे उसका डिटेल्स भरना होगा। अगर नहीं करते हैं तो कोई यहाँ पे डिटेल्स भरने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि यहाँ पे हम हाँ करके दिखा देते हैं, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो प्रेशर कुकर चुनने का प्रकार आएगा कि कौन सा प्रेशर कुकर है।
यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पाँच लीटर का ही एक ऑप्शन दिखा रहा है, तो पाँच लीटर आपको सिलेक्ट करना होगा। अगर नहीं करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ पे नहीं रहने देते हैं क्योंकि हमारे आंगनबाड़ी केंद्र पे प्रेशर कुकर नहीं है। उसके बाद माँ और बच्चे के लिए वजन का पैमाना है तो यहाँ पे हाँ करेंगे। देखिए एक चीज़ यहाँ पे नया देखने को मिल रहा है, वेटिंग स्केल फंक्शनल। जो आपका वजन मशीन है वो काम कर रहा है तो काम कर रहा है तो हाँ सेलेक्ट करेंगे, और काम नहीं कर रहा है तो नहीं सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं हाँ क्लिक कर दे रहा हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे जो वेटिंग मशीन है वो काम कर रहा है। शिशु के लिए वजन का पैमाना और वेटिंग स्केल फंक्शनल देखिए यहाँ पे दो बार ऐड किया गया है, तो आपको दोनों पे हाँ कर देना है, ठीक है। उसके बाद गैस कनेक्शन, गैस कनेक्शन है तो आपको हाँ करना है, नहीं है तो नहीं करना है। अगर गैस कनेक्शन यहाँ पे हाँ करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे हाँ करते हैं तो सिलेंडरों की संख्या पूछेगा कितने सिलेंडर है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिलेंडर की संख्या पूछेगा, एक दो तीन चार पाँच जितने भी सिलेंडर की संख्या है वो यहाँ पे आपको दर्ज करना होगा। तो फिलहाल के लिए हम यहाँ पे नहीं करते हैं, ठीक है। शौचालय के बारे में पूछ रहा है यहाँ पे कि शौचालय है आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे, हाँ यहाँ पे है तो हमने हाँ सेलेक्ट किया है। और देखिए यहाँ पे एक चीज़ नया यहाँ पे ऐड किया गया है, type of toilet at Anganwadi centre, यहाँ पे यही चीज़ को नया ऐड किया गया है। यहाँ पे टाइप ऑफ पूछ रहा है कि आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे अगर शौचालय है तो किस प्रकार का शौचालय, चाइल्ड फ्रेंडली यानी कि बच्चों के लिए टॉयलेट है, या फिर फ्लश सिस्टम है, या फिर ओनली यूरिनल है, जैसे कि जो मूत्रालय होता है वही है। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि क्या है आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे, या फिर अन्य है तो अन्य सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है वाटर फैसिलिटी इन टॉयलेट, यानी कि जो आपके टॉयलेट है उसमें वाटर की फैसिलिटी है, पानी की सुविधा है, अगर है तो यहाँ पे हाँ करेंगे और नहीं है तो नहीं करेंगे, ठीक है। क्या नए शौचालयों के निर्माण को मंजूरी प्राप्त हुई? क्या अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे शौचालय नहीं है तो नए शौचालय के लिए मंजूरी प्राप्त हुई है, हाँ या नहीं में आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। तो आप लोग इसको यहाँ पे अपडेट एक बार ज़रूर कर दीजिएगा कि मंजूरी प्राप्त हुई है या नहीं हुई है, ठीक है। सेक्शन है तो हाँ या नहीं सिलेक्ट करना है। इन्फेंटोमीटर, और यहाँ पे इन्फेंटोमीटर फंक्शनल यानी कि जो आपका वेटिंग मशीन है, इन्फेंटोमीटर यानी बच्चों को मापने वाला जो मशीन है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। काम कर रहा है तो हाँ करेंगे और नहीं कर रहा है तो नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मशीन काम कर रहा है, ठीक है। उसके बाद स्टेडियोमीटर, स्टेडियोमीटर यहाँ पे फंक्शनल है या नहीं है तो यहाँ पे हाँ करेंगे और नहीं है तो नहीं करेंगे। इतना सारा कुछ भरने के बाद आपको यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देना है।
जारी रखे पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से आपका अगला पेज खुल के आ जाएगा, बिल्डिंग की मरम्मत का विवरण। अब यहाँ पे बिल्डिंग की मरम्मत का विवरण भरिएगा, जैसे कि क्या बिल्डिंग की मरम्मत पहले से हो चुकी है, अगर हो चुकी है तो हाँ करेंगे और नहीं हुई है तो नहीं करेंगे। क्या बिल्डिंग की पुताई की ज़रूरत है, तो ज़रूरत है तो यहाँ पे हाँ नहीं सिलेक्ट करेंगे आप अपने अनुसार, ठीक है। क्या बिल्डिंग को भविष्य में मरम्मत की ज़रूरत है, तो हाँ भविष्य में हो सकता है कि यहाँ पे बिल्डिंग की मरम्मत की ज़रूरत पड़ सकती है, तो यहाँ पे हाँ सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे लास्ट जो ऑप्शन है बिल्डिंग के उन्नयन का विवरण, तो यहाँ पे बिल्डिंग के उन्नयन के विवरण डालना है। क्या बिल्डिंग पहले से उन्नत या अपग्रेड की गई, तो हाँ नहीं सिलेक्ट करना है। क्या बिल्डिंग को भविष्य में उन्नत अपग्रेड करने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है आप अपने अनुसार। और इतना सारा कुछ करने के बाद आपको यहाँ पे सुरक्षित करे वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे हम सुरक्षित करे वाले पे क्लिक कर देते हैं। सबमिट करने से पहले आपको बता दूं कि वहाँ पे जब सबमिट कर रहा था तो बिल्डिंग कम्युनिटी फेल दिखा रहा था, यानी कि सामुदायिक भवन का जो ऑप्शन है उसको हमने छोड़ दिया था। तो यहाँ पे आप अपने अनुसार यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जारी रखे वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए ये भी छूटा हुआ है, तो हमने यहाँ पे ग्रामीण सिलेक्ट किया था लेकिन फिर, फिर से यहाँ पे हट गया था, तो हमने यहाँ पे ग्रामीण सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से सर्वर के प्रॉब्लम के चलते इस ऐसा देखने को मिल रहा है। फिर से यहाँ पे नीचे आते हैं, सबसे नीचे वाले में, और सुरक्षित करे वाले पे क्लिक करते हैं। सुरक्षित वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आंगनबाड़ी केंद्र का विवरण जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो इसी प्रकार से आपको awc infra का आपको एक बार फिर से आप सभी आंगनबाड़ी सेविका को ये अपडेट कर लेना है। जो जो भी आपको फंक्शन यहाँ पे अपग्रेड करना है उसको आप लोग यहाँ पे अपग्रेड कर दीजिएगा, ठीक है। तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और इस वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।